दोस्तों, आज हम शेयर करना है कच्चे केले की बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी की रेसिपी। ये कच्चे केले की सब्जी बिल्कुल नए और अलग तरीके से बनाएंगे, जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगेंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। कच्चे केले छिलने के बाद काले पड़ जाते हैं, तो सबसे पहले हम इनका मसाला तैयार कर लेते हैं। तो इसके लिए हमने एक बर्तन में आधा कप पानी ली है। इसमें हम डालेंगे एक टेबल स्पून साबुत धनिया, एक टेबल स्पून सरसों के दाने, काला या पीला कोई सा भी ले लीजिए, और तीन से चार सूखी लाल मिर्च। जितना आप तीखा पसंद करते हो उस हिसाब से लीजिएगा। एक छोटा चम्मच हमने जीरा ली है और थोड़े से ये साबुत मसाले, एक दालचीनी के टुकड़े, एक बड़ी इलायची, दो हरी इलायची और पाँच छः काली मिर्च। इनको गैस पर रखकर दो तीन मिनट तक पका लेंगे। दो तीन मिनट हो गए हैं, गैस ऑफ कर देंगे और जब तक मसाले फूल रहे हैं और ठंडे हो रहे हैं तब तक हम केले काट कर तैयार कर लेते हैं। चार कच्चे केले लिए हमने, इनको हम छील लेंगे। इसके लिए मैंने कच्चे केले के उभरे वाले हिस्से को काट लिया है। उसके बाद इसके एक साइड से चाकू से ऐसे निशान लगा लेंगे और निशान के तरफ अंगूठे से दबाते हुए केले को छील लेंगे। इस तरीके से केले आसानी से और जल्दी छिल जाते हैं और बिल्कुल वेस्ट नहीं होते हैं। आप कच्चे केले कैसे छिलते हैं कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो सभी केलों को मैंने छील ली है। अब एक केला लीजिए, उसे चॉपिंग बोर्ड या प्लेट में रखिए और फोर्क की हेल्प से इसे इस तरह से पिक कर लीजिए। दोनों साइडों से पिक करने के बाद केले को हम बीच से काट ले रहे हैं और इसके दो भाग कर ले रहे हैं। अगर छोटे साइज के केले हैं तो केवल बीच से कट लगा लीजिएगा। सारे केले हमने काट ली है और ये मसाले अच्छे से फूल गए हैं तो इनको हम मिक्सचर जार में डालेंगे और इसमें हम डाल रहे हैं सात से आठ लहसुन की कलियां। इस सब्जी में इनका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। एक इंच अदरक के टुकड़े और एक छोटे साइज के प्याज को काट कर डाल देंगे और इनका एक महीन पेस्ट बना लेंगे। अब कटे हुए केले लीजिए, इनके ऊपर आधा छोटा चम्मच नमक और आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डालिए और दो चम्मच मसालों का पेस्ट डाल दीजिए। एक चम्मच बेसन डाल दीजिए, इससे ये फ्राई करते समय कढ़ाई में चिपकेंगे नहीं, ग्रेवी गाढ़ी बनेगी और टेस्ट भी अच्छा आएगा। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लीजिए जिससे केलों पर इनकी एक कोटिंग हो जाए। अब हमने गैस पर कढ़ाई रखी है, इसमें हम डाल रहे हैं एक बड़ा चम्मच सरसों का तेल। तेल गरम हो गया है तो हम इसमें केले के पीसेज डाल देंगे। इनको दोनों तरफ से उलटते पलटते हुए गोल्डन होने तक हम फ्राई कर लेंगे। तो देखिए इनका कलर गोल्डन हो गया है, हम इन्हें निकाल लेंगे। बहुत कम ऑयल में ये फ्राई हो जाते हैं। अब बचे हुए तेल में हम एक चम्मच तेल और डाल रहे हैं। इसमें आधा छोटा चम्मच मेथी दाना और एक तेज़पत्ता डालेंगे और इनको हल्का ब्राउन होने तक भून लेंगे। अब हम इसमें ये पीसे हुए मसाले डाल देंगे। मिक्स करने के बाद हम इसमें डाल रहे हैं एक छोटा चम्मच हल्दी, आधा छोटा चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और एक छोटा चम्मच नमक।
इनको अच्छे से मिला लेंगे और ढक कर दो से तीन मिनट तक पकाएंगे। और ये देखिए मसाले अच्छे से पक गए हैं। अब मसालों को थोड़ी देर और भुनेंगे। जितने अच्छे से मसाले भुने रहेंगे ना, सब्जी का टेस्ट उतना ही अच्छा आएगा। जब मसाले कढ़ाई छोड़ने लगे तब इसमें पानी डाल दीजिए। डेढ़ गिलास पानी हमने डाला है। ग्रेवी में उबाल आने देंगे और उबाल आने पर हम इसमें ये भुने हुए केले डाल देंगे। आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर और थोड़ी सी कसूरी मेथी ऐड कर देंगे और इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी ग्रेवी पतली लग रही है, लेकिन थोड़ी देर पकने के बाद केले फूलते हैं तो ग्रेवी गाढ़ी हो जाती है। इन्हें ढककर तीन से चार मिनट तक पका लेंगे। और ये लीजिए सब्जी बनकर तैयार है। थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालिए। ये केले की सब्जी किसी नॉनवेज से कम नहीं लगेगी। इन्हें आप रोटी पराठे चावल के साथ सर्व करिए, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती हैं। तो फ्रेंड्स एक बार इस तरीके से केले की सब्जी बनाकर देखिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। और रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।